हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं सारे भाई बहन अच्छे होंगे और आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी प्यारी सी क्लास में। एक बार फिर से बहुत ही शानदार और ज़बरदस्त आपका सेशन। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। उत्तर प्रदेश सिपाही भर्ती जंग वर्दी में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत और हार्दिक अभिनंदन है। प्यारे बच्चों, आप सभी के लिए जो शासन आपका जो सेशन है वो जो रखा गया है वो वर्दी के सपने को साकार करने के लिए और बहुत ही अपने आप में जो आपका महत्वपूर्ण स्थिति के साथ जो कि उत्तर प्रदेश सिपाही भर्ती है, जो कि थोड़ा सा डिले ज़रूर है अभी आने में, कह नहीं सकते, पर लेकिन ये भी तय है कि भैया इलेक्शन से पहले तो आएगी आएगी। ये एक नॉर्मल आइडिया है बेटा। आपसे बहुत लोग कह रहे होंगे कि ये है वो है, कुछ कह रहे हैं नहीं आएगी, कुछ कह रहे हैं बिल्कुल कंफर्म आएगी, पर लेकिन ये कॉमन आइडिया है कि आप भी लगा सकते हैं। और देखिए नहीं भी दे, कोई कह भी नहीं सकता, कोई रोक नहीं सकता। 2021 में टेंडर आया पर उसके बाद कुछ नहीं हुआ, तो वो एक अलग बात है, पर लेकिन कहीं ना कहीं ये तय है कि आपका वैकेंसी आएगी। मेरा जो अनुमान है, मैं अपने अनुमान को ही बता सकता हूँ आप सभी को, आप अपने अनुमान को मानेंगे, मैं अपने को बता सकता हूँ। तो कहीं ना कहीं वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी ज़रूर, बस उसके लिए थोड़ा सा और इंतजार कर लेते हैं, पर मेहनत को जब तक जारी रखते हैं। और वर्दी का सपना है भाई साहब, ऐसे ही नहीं मिलती खाकी, क्योंकि खाकी के सपने को साकार करने के लिए कहीं ना कहीं आपके अंदर एक जुनून, एक ज-, जज्बा होना चाहिए। सभी टीचरों में यार वो भी हताश ही होते हैं, सभी टीचर चाहे कोई भी कहीं भी पढ़ा रहा सही, उत्तर प्रदेश भर्ती के लिए जो भी मेहनत कर रहा है, वैकेंसी के लिए जो भी कांस्टेबल की वैकेंसी के लिए जो भी मेहनत कर रहा है, है ना, तो कहीं ना कहीं ये मैं मान सकता हूँ कि वैकेंसी का इंतजार के साथ साथ टीचर भी हताश ही है यार। हम लोग कह के जाते हैं भैया वैकेंसी आने वाली है, न्यूज़ देखते हैं तो लगता है कि हाँ आ रही है, टेंडर प्रक्रिया शुरू होती है, सब कुछ सही होता है, फिर कह देते हैं भैया आ रही है, तो उसके बाद कहीं ना कहीं डिले होता है, तो हमें भी लगता है कि भाई अब वाकई में ही परेशान हो जाता है आदमी। तो कोई बात नहीं, खैर हमेशा फिर अपने आप को मोटिवेट करते हैं कि विद्यार्थी के साथ और खड़े रहना है, मेहनत करनी है। तो उत्तर प्रदेश सिपाही भर्ती में जंग वर्दी में इस सीरीज में आप सभी का स्वागत है। प्यारे प्यारे क्वेश्चनों के साथ हम लोग इसके साथ आगे बढ़ेंगे। आप सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, राधे राधे, प्रणाम, सलाम, आदाब। और प्यारे बच्चों आप सभी के लिए शानदार सा सेशन। तो ये आपका जो है प्रैक्टिस सेट है उत्तर प्रदेश सिपाही भर्ती को ध्यान में रखकर। पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर। जय महाकाल। हाँ जी, महाकाल गर्ल, गुरुदेव बड़े दिन बाद दर्शन हुआ है। नहीं ऐसा नहीं है, मैं तो रोज क्लास लेता हूं अपनी, आप शायद आप काफी दिन बाद आए हैं। कला की गंधार शैली किसके शासनकाल में पनपी थी, है ना?
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मतलब पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, कह रहा है आपसे कि कला की गंधार शैली किसके शासनकाल में पनपी थी? बताइए भैया, कला की गंधार शैली किसके शासनकाल में पनपी थी? ये आपका क्वेश्चन है, जिसमें under whose rule did the आपका Gandhara style of art flourish. बताइए निम्न में से कौन किसके शासनकाल में गंधार कला शैली उभरी थी? देखिए मथुरा कला शैली आपका हर्षवर्धन के शासनकाल में दिखाई पड़ती है हमें। मथुरा कला शैली, मथुरा कला शैली हमें इसमें देखने को मिलती है। इसी के साथ साथ आपका जो है अशोक की बात करते हैं तो सम्राट अशोक को लेकर आपका उसके समय पर कौन सी कला शैली उभर कर बाहर आई, तो कुषाण शैली आपका प्यारे साथियों, कुषाण शैली उसको कहते हैं, है ना, कुषाण शैली उसको कहते हैं। इसके बाद आपका जो है कनिष्क के समय पर जो आई वो आपका गंधार कला शैली थी, है ना। कनिष्क के समय पर जो आपका कला शैली बाहर निकल के आई, है ना, और आपका वो है। इसके बाद आपका जो है चंद्रगुप्त द्वितीय के समय पर बुद्ध प्रतिमा बहुत लगी, बुद्ध प्रतिमाओं की कलाकृतियों के लिए आपका ये जाना जाता है, तो इसीलिए आपका बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाता है। बी ऑप्शन पे हम गए, C option sorry C option पे हम गए तो हमने देखा आपका प्यारे साथियों जिसमें आपका जीरो परसेंट विद्यार्थियों ने आंसर दिया है, और कोई बात नहीं, कनिष्क के समय पे कला गंधार शैली थी, हो जाता है कई बार। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित मुगल भवनों में से किसमें विशेषता बताई जाती है कि वह लंबाई और चौड़ाई में बिल्कुल बराबर है। ये आपका क्वेश्चन है। चार बाग पद्धति का प्रयोग सबसे पहले किस शासक ने किया था, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो आपका कह रहा है कि निम्नलिखित मुगल भवनों में से किसमें यह विशेषता बताई जाती है कि वह लंबाई और चौड़ाई में बिल्कुल बराबर है। असलियत में चार बाग पद्धति का प्रयोग किया था किसने भैया, तो चार बाग पद्धति का प्रयोग किया था किसने, बाबर ने। बाबर ने कि महल के चारों तरफ बाग लगाया जाए, बीच में आपका उसको बनाया जाए। तो ये आपका कौन सी ऐसी चीज थी जो आपका निम्नलिखित भवनों में से किसमें विशेषता बताई जाती है कि वह लंबाई और चौड़ाई में बिल्कुल बराबर है, तो वो है ताजमहल। ताजमहल जो कि शाहजहां के समय पर आपका बना, शाहजहां के समय पर आपका बना भैया, है ना, शाहजहां के समय पर बना तो ताजमहल। इसके बाद लाल किला दिल्ली का तो शाहजहां ने बनवाया था, ठीक है जी। आगरा का किला अकबर ने बनवाया था। बुलंद दरवाजे का निर्माण आपका प्यारे साथियों ये भी अकबर ने करवाया था। ये किसने करवाया था? अकबर ने करवाया था। तो इस तरीके से आपका क्वेश्चन हो जाता है। इतिहास का प्रश्न है, शानदार सा प्रश्न है। सी ऑप्शन इसका भी राइट आंसर है और सी ऑप्शन पे हमने चेक किया तो आपका 25% का ठीक है, केवल अरुण त्रिपाठी का आंसर ठीक है। किस आंदोलनों को हिंदू और मुसलमान दोनों का समर्थन मिला था? ये आपसे क्वेश्चन कह रहा है भाई साहब, कह रहा है कि which movement got the support of both Hindus and Muslim, यानी कि किस आंदोलन को हिंदू और मुसलमान दोनों का समर्थन मिला था। ऐसा कौन सा मूवमेंट, कौन सा आंदोलन था जिसमें आपका ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ हिंदू और मुसलमान दोनों एक्टिव थे? ये आपका क्वेश्चन है, बताइए कि किस आंदोलन को हिंदू और मुसलमान दोनों का समर्थन मिला था। महात्मा गांधी जी ने एक आंदोलन शुरू किया बेटा, महात्मा गांधी जी ने एक आंदोलन शुरू किया था। महात्मा गांधी जी ने 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग नरसंहार के बाद गांधी जी नाराज थे अंग्रेजों से। जलियांवाला बाग नरसंहार के बाद गांधी जी नाराज थे, ठीक है। जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ ओडायर के कहने पर। तो महात्मा गांधी जी ने महात्मा गांधी जी ने एक आंदोलन चलाया, आंदोलन चलाया जिसका नाम था असहयोग आंदोलन। तो असहयोग आंदोलन 1920 में चला था भैया, ठीक है जी। तो महात्मा गांधी जी ने जो एक आंदोलन चलाया ये 1920 में चला था, है ना। सर आज का पेपर हार्ड आता है, आजकल जो पेपर आते हैं वो हार्ड आते हैं, I agree with you, मैं भी उसको उसी तरीके से बता रहा हूं, इतना आसान नहीं है जो आप पढ़ रहे हैं, ये भी आसान नहीं है सर। तो हुआ क्या था भैया, 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। कारण क्या था उसके पीछे, वो ये था कि रॉलेट एक्ट आया था 1919 में, सर सिडनी रॉलेट के द्वारा तैयार किया गया एक एक्ट था। सर सिडनी रॉलेट के द्वारा तैयार किया गया ये एक एक्ट था। इस एक्ट में क्या क्या कहा गया? सर सिडनी रोलेट के द्वारा तैयार किया गया ये एक एक्ट था और इसमें कहा था कि ये बिना अपील, बिना अपील, बिना दलील, बिना दलील और बिना वकील का कानून था। बिना अपील, बिना वकील और बिना दलील का कानून था। ठीक है, बिना अपील, बिना दलील, बिना वकील का कानून था और इसको काला कानून कहा गया है ना, इसको काला कानून कहा गया। क्या कहा गया भैया इसको? इसको काला कानून कहा गया, काला कानून। इसमें था क्या कि शक के आधार पर लोगों को गिरफ्तार किया जाता है। इसमें था क्या कि शक के आधार पर लोगों को गिरफ्तार किया जाता है कि जहां पे भी चार लोग खड़े होकर आपस में बात करेंगे उनको शक के आधार पर गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और ऐसा हुआ तो डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल, कौन कौन? सैफुद्दीन किचलू, सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल, इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया पंजाब में अमृतसर में। जब इनको, है ना, जब इनको गिरफ्तार कर लिया गया तो हुआ क्या कि लोग इनका विरोध करने के लिए, मतलब इनके समर्थन में और इस कानून का विरोध करने के लिए जलियांवाला बाग में इकट्ठा हुए। जलियांवाला बाग में इकट्ठा हुए। उसके बाद आपका जो है डायर के कहने पर इन लोगों पर, निहत्थे लोगों पर, जनरल ओ डायर से ने जनरल आर डायर से कहकर इन निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवा दी। जब इन लोगों पर गोलियां चलवा दी गई तो इनकी हत्या हो गई, हजारों लोग मरे भारत के। ये एक नरसंहार कहा गया। तो महात्मा गांधी जी ने एक आंदोलन चलाया, उसके बाद असहयोग आंदोलन 1920 में। तो ये अंग्रेजों के खिलाफ था। गांधी जी ने कहा कि भाई आप किसी को हिंसा तो मत करो। उन्होंने कहा कि हिंसा समाधान नहीं है, आप एक काम कीजिएगा, इनका समर्थन करना बंद कर दीजिएगा। गांधी जी ने कहा कि समर्थन कैसे बंद किया जाए? गांधी जी से पूछा तो उन्होंने कहा कि भाई जितने भी वकील वकालत करने इनकी कोर्ट में जाते हैं अंग्रेजों की, तो उसमें मत जाइएगा। जो बच्चे इनके स्कूलों में पढ़ते हैं वो स्कूल मत भेजिएगा। जो बच्चे जो काम करते हैं इनके घरों में वो काम मत कीजिएगा। इनके बर्तन साफ करते हो, इनके घर में काम करते हो, इनका पर्सनल कोई काम करते हो, इनकी फैक्ट्रियों में काम करते हो, तो आपका इसमें जाइए ही मत। बोले ठीक है जी। उन्होंने ये कह दिया। तो जब लोगों ने इनके यहां जाना खत्म कर दिया कि मतलब सहयोग मत करो इनका किसी भी चीज में, जब ये परेशान हो जाएंगे तो भारत छोड़ के खुद ही चले जाएंगे।
तो बोले ठीक है जी। तो गांधी जी तो इस आंदोलन को अंग्रेजों के खिलाफ चला ही रहे थे, तभी क्या हुआ कि ओटोमन साम्राज्य के खलीफा थे, बगदाद के खलीफा, ओटोमन साम्राज्य के खलीफा, उनकी तुर्की में उनकी शक्तियों को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कम कर दिया, जबकि हर जहां किसी भी देश में कोई मुस्लिम शासक बनता था तो वो उनसे खिल्लत प्राप्त करता था, और खिल्लत प्राप्त करने वाला पहला शासक भारत में इल्तुतमिश बना। खलीफा से खिल्लत प्राप्त, खिल्लत मतलब इजाजत एक तरीके से आप कह सकते हैं, है ना। तो मान ली बात, चलो, तो उनकी शक्तियों को, उनकी पावर को कम कर दिया। अब पूरे विश्व भर के मुसलमान उनके समर्थन में थे और कहा कि इनकी शक्तियों को वापस लौटाई, अंग्रेजों के खिलाफ थे। तो भारत के मुस्लिम भी आपका एक आंदोलन, एक मूवमेंट चलाते हैं और उसको कहते हैं खिलाफत आंदोलन। उसको कहा गया आपका खिलाफत आंदोलन। अब ये खिलाफत आंदोलन चला रहे थे मुसलमान आपका 1919 से ही, किसके खिलाफ? अंग्रेजों के खिलाफ। तो दोनों मूवमेंट का कार्य एक ही था, तो इसीलिए महात्मा गांधी जी को ही उसका अध्यक्ष बनाया गया। और ये असहयोग आंदोलन ऐसा रहा जिसमें असहयोग आंदोलन एक ऐसा आंदोलन रहा, है ना, असहयोग आंदोलन एक ऐसा आंदोलन रहा जो आपका प्यारे साथियों, असहयोग आंदोलन एक ऐसा आंदोलन रहा जो आपका क्या था भैया, जिसका, जिसको दोनों का समर्थन मिला, मुसलमानों का भी और हिंदुओं का भी। समझ गए? तो इसका बी ऑप्शन, भारत छोड़ो आंदोलन अकेले गांधी जी ने ही चलाया था 1942 में, उससे पहले ये तो पाकिस्तान की मांग कर चुके थे। विभाजन विरोधी आंदोलन, तो ये विभाजन विरोधी आंदोलन 1905 में करजन के समय पर, जिसे स्वदेशी आंदोलन भी कहते हैं। चंपारण सत्याग्रह गांधी जी ने 1917 में आपका केवल गांधी जी के द्वारा चलाया गया। तो ये गांधी जी का पहला सत्याग्रह आंदोलन था। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। सी ऑप्शन पे हम गए तो हमने चेक किया, आपका जो है आकांक्षा का आंसर ठीक है। ठीक है भैया, आकांक्षा का आंसर। अगला कि कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, इनमें से कौन सा सही रूप से मैच नहीं है, ये आपसे पूछ रहा है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, आपसे क्या कह रहा है कि कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, which pair is not correctly matched. हाँ जी, देखिए गुलाम वंश का संस्थापक इल्तुत उसको कहा जाता है। गुलाम वंश की स्थापना असल में मोहम्मद गोरी जब भारत पे आक्रमण कर लेता है लगातार सोलह बार, तो उसके बाद आपका जो है उसके सेनापति कुतुबुद्दीन बख्तियार खिलजी और आपका जो है वो कौन, गुला, ये कुतुबुद्दीन ऐबक। उसकी हत्या तो वहां पे आपका जो है खोखर प्रजाति के जाट कर देते हैं जब वो नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त करके वापस आता है। इसके बाद क्या होता है कि आपका इधर कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गोरी की मृत्यु के बाद भारत में एक वंश की स्थापना करता है, मुस्लिम वंश की। तो मुस्लिम वंश का भारत में पहला संस्थापक आपका कुतुबुद्दीन ऐबक था, जिसने गुलाम वंश की स्थापना की थी। तो गुलाम वंश की स्थापना का संस्थापक जो था वो कुतुबुद्दीन ऐबक ही है, पर लेकिन उसने गुलाम वंश की पहली राजधानी लाहौर बनाई थी। अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनवाया, दिल्ली में कुतुब मीनार की नींव रखवाई, तो उसने राजधानी लाहौर बनाई थी, उसने दिल्ली नहीं बनाई। इसके बाद इल्तुतमिश राजा बनता है 1210 में। गुलामों का गुलाम इसलिए कहा गया क्योंकि वो उसका गुलाम था, बाद में उसका दामाद भी बनता है। तो वो राजा बना और वो दिल्ली राजधानी शिफ्ट करता है और दिल्ली सल्तनत फिर शुरू होती है। तो दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश है, ना कि गुलाम वंश का, क्योंकि दिल्ली सल्तनत तभी तो शुरू होगी जब दिल्ली राजधानी आ जाएगी, तो वो उसने बनाई। ठीक है, तो ये है। कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? चैत्र माह का नौचंदी मेला मेरठ, बसंत का नौचंदी मेला लखनऊ, खिचड़ी मेला गोरखपुर, तिगरी मेला बलरामपुर। तो तिगरी मेला जो है ये आपका औरैया में लगता है और बलरामपुर में जो मेला आपका लगता है वो लगता है देवी पाटन का मेला, देवी पाटन का मेला। ये अंतर है भैया दोनों में, देवी पाटन का मेला और ये लगता है तिगरी का मेला औरैया में। ठीक है, तो इसका आंसर डी है। चलिए, निम्नलिखित में से किसने सबसे अधिक बार प्रदेश के मुख्यमंत्री होने का गौरव प्राप्त किया है? उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा बार सीएम आपका कौन रहा है, ये आपसे पूछ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने सबसे अधिक बार प्रदेश के मुख्यमंत्री होने का गौरव प्राप्त किया है? Who among the following has got the आपका distinction of being the chief minister of the state for the maximum number of times? बताइए। Who among the following has got the distinction of the belief, सबसे ज्यादा बार मुख्यमंत्री बनने का जो वो रहा है वो किसके पास है? उत्तर प्रदेश की दूसरी महिला सीएम रही उत्तर प्रदेश की दूसरी महिला सीएम रही मायावती जी, चार बार आपका सीएम रही है। मुलायम सिंह यादव जी तीन बार रहे हैं। तो इसीलिए उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा बार सीएम बनने का जो लक्ष्य है वो मायावती जी के पास है। उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी है, एक बार कमेंट करके बताएं। उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी है, कमेंट करिएगा। ए ऑप्शन इसमें राइट है। बंटी बबली, शुभम राजवंशी, प्रियांशु गुप्ता टॉप थ्री में। पहली मुख्यमंत्री महिला मुख्यमंत्री कौन नहीं है? सुचेता कृपलानी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी आपका है कौन सा? नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स है। उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी है, the state bird of Uttar Pradesh is more, गौरैया, सारस, हॉर्नबिल। गौरैया बिहार का राष्ट्रीय पक्षी है, राज्य पक्षी। हॉर्नबिल नागालैंड, सारस उत्तर प्रदेश का, मोर राष्ट्रीय है। तो सी ऑप्शन इसमें राइट है। बंटी बबली, तुलसी चौहान, शुभम राजवंशी, आकांक्षा और ऋषा। एलपीजी का पूर्ण नाम क्या है? एलपीजी का पूर्ण नाम क्या है भैया? क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने है। एलपीजी का पूर्ण रूप क्या है? ब्यूटेन प्लस प्रोपेन का मिश्रण होता है, ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रित होता है। एलपीजी की बात कर रहे हैं। देखिए प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैस का उत्पादन भारत में सबसे ज्यादा मुंबई हाई से होता है। ठीक है भैया। अब लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस इसकी फुल फॉर्म है। लिक्विड पेट्रोलियम गैस लोग कह देते हैं, पर liquefied petroleum gas D option है, जहां में भैया बंटी बबली का आंसर ठीक है। ईवीएम का पूरा नाम क्या है? और यूपी पुलिस ऐसा एक क्वेश्चन जरूर पूछती है आपसे। लिक्विड पेट्रोलियम गैस ही लोग लगाते हैं मोस्ट मोस्ट ऑफली। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने और कह रहा है आपसे कि what is the full form of EVM. EVM का पूरा नाम क्या है? Electron electric vending machine, electronic vending machine, electronic voting machine. तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है ईवीएम का। 1982 में केरल विधानसभा में इसका पहली बार प्रयोग किया गया। ठीक है जी। और केरल के वर्तमान में सीएम है पिनाराई विजयन, वर्तमान में सीएम पिनाराई विजयन। तो इसका सी ऑप्शन राइट ऑप्शन है। शुभम राजवंशी, शिवम पांडे, प्रियांशु गुप्ता, ऋषा आकांक्षा और अक्कू। भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किस वर्ष में प्रारंभिक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पोषणिक सहायता कार्यक्रम की शुरुआत की है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है।
क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किस वर्ष में प्रारंभिक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पोषण सहायता कार्यक्रम की शुरुआत की? In which of the following years the government of India launch the national nutritional assistance programme of elementary education 1990, यानी कि जो मध्य मिड डे मील आपका शुरू हुआ वो आपका कब शुरू हुआ? पोषण कार्यक्रम मिड डे मील 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को इसकी घोषणा हुई। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है और जीरो परसेंट विद्यार्थियों का सही है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर टेन है, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किस वर्ष में की गई? In which year was the Asiatic Society of Bengal? Asiatic Society of Bengal. Question है कि एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो आपका क्या आप आंसर सही दे पाएंगे? अगर मैं इसको सत्रह सौ चौरासी कर दूं तो आंसर सही है। ये ऑप्शन ही गलत है तो आपकी गलती नहीं है, आपने अपनी तरफ से सही दिया होगा सबने। अंकिता वर्मा, आदित्य गुप्ता, ऋषा और ये कुछ बच्चों का सही है, अब मैं इसको कह ही नहीं रहा। रविन्द्रनाथ टैगोर ने किस वजह से अपनी नाइटहुड की उपाधि वापस लौटा दी थी? ये क्वेश्चन एक आसान है, इसको मैं कह सकता हूं कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अब मुश्किल है, है ना, ये मैं अब कह सकता हूं आपसे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने किस वजह से अपनी नाइटहुड की उपाधि को वापस लौटा दिया था? तो जो मैंने अभी आपको बताई एक स्थिति कि तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ जलियांवाला बाग हत्याकांड, उस घटना के बाद जलियांवाला बाग नरसंहार कह सकते हो आप, भारतीय लोगों की जान गई, बे, मतलब एक तरीके से बेजुबान ही कहूंगा, बिना हथियारों के लोग थे, निहत्थे लोग थे। तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। जलियांवाला बाग नरसंहार के बाद रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि को त्यागा और गांधी जी ने केसर ए हिंद की उपाधि को त्याग दिया। ठीक है जी। चोरा चोरी कांड के बाद असहयोग आंदोलन वापस लिया गया, असहयोग आंदोलन वापस लिया गया। तो इसका जो आंसर है वो ए ऑप्शन है। शुभम राजवंशी, बंटी बबली, शिवम पांडे, आकांक्षा, ऋषा और पारो यादव। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक विष्णु शर्मा द्वारा लिखित है? क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक विष्णु शर्मा द्वारा लिखित है? बंटी बबली जी एग्जामिनर को कह देना कि उस समय हम इस दुनिया में नहीं थे तो, तो मान ली जाएगी। विष्णु शर्मा के द्वारा लिखी गई पुस्तक आपका कौन सी है? Which of the following book is written by Vishnu Sharma? तो विष्णु शर्मा जी के द्वारा लिखित पुस्तक पंचतंत्र है। इंडिका लिखी मेगास्थनीज ने, मेगास्थनीज। चंद्रगुप्त मौर्य के समय पर भारत आया। चंद्रगुप्त मौर्य के समय पर सीरिया के शासक, सीरिया के शासक सेल्यूकस निकेटर के द्वारा भेजा गया राजदूत। आपका मेगास्थनीज था और इसने बुक लिखी इंडिका, और इसने मेगास्थनीज को इसमें सेंड्रोकोटस कहा है। अर्थशास्त्र लिखी चाणक्य ने, जिसको विष्णुगुप्त कहा जाता है, कौटिल्य कहा जाता है। अर्थशास्त्र लिखी। राजतरंगिणी पुस्तक लिखी कल्हण ने, राजतरंगिणी पुस्तक लिखी कल्हण ने, प्यारे बच्चों, है ना। तो सी ऑप्शन और बी ऑप्शन इसका राइट है।
आकांक्षा, शुभम गुप्ता और आदित्य गुप्ता ये टॉप थ्री में है बस केवल स्टूडेंट। आगे, प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? आज इतिहास के क्वेश्चन ज्यादा भाई। प्लासी के युद्ध के समय क्वेश्चन नंबर तेरह है कि प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? Who was the Nawab of Bengal at the time of the battle of the Plassey? Plassey के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो प्लासी का युद्ध प्यारे साथियों सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। मीर जाफर, अमीचंद राजवंशी, सिराजुद्दौला, मीर कासिम। तो सी ऑप्शन है, ये पराजय हुआ। C option. Shubham Rajvanshi, Bunty Babli, Risha, Priyanshu Gupta, Paro Yadav, Akanksha. Bharat में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? कमेंट करके बताइए। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? By whom is the nation income calculated in India? Bharat में राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है, यह आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। तो भारत में आपका राष्ट्रीय आय की गणना एससीओ यानी कि केंद्रीय सांख्यिकी संगठन कार्यालय के द्वारा की जाती है। इसके बाद आपका जो है प्रति व्यक्ति आय सबसे पहले किसने बताई थी? प्रति व्यक्ति आय सबसे पहले किसने बताई थी? प्रति व्यक्ति आय भारत में सबसे पहले किसने बताई थी, ये बताना। डी ऑप्शन इसका सही आंसर है। रॉय सिंह सही आंसर दिया है। प्रति व्यक्ति आय आपका प्यारे बच्चों ये किसके द्वारा बताई गई? तो Dada Bhai Naoroji, the grand old man of India.
ठीक है जी, अब क्वेश्चन से साइड हो जाएंगे। लाइट डिटेक्टर उपकरण को, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर 15 है, लाइट डिटेक्टर उपकरण को किस रूप में भी जाना जाता है? In what of the lie detector device also known. Lie detector उपकरण को और किस नाम से जाना जाता है? सिस्मोग्राफ, बैरोग्राफ। अब आप आंसर देने लगे तो पोल खत्म हो गया है। बताओ लाई डिटेक्टर उपकरण को किस रूप में और जाना जाता है? तो पॉलीग्राफ। सिस्मोग्राफ आपका प्यारे साथियों भूकंप के अध्ययन को आपका कहा जाता है। तो डी ऑप्शन इसका सही है, polygraph. Roy Singh, Sakshi Suryavanshi, Arun Kumar. Next question है क्वेश्चन नंबर 16 है, कह रहा है कि थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए कौन सा तत्व, which element is essential for the, है ना, आपका जो है थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए आपका कौन सा तत्व आवश्यक है, which element is essential for the synthesis, बताइए। थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए कौन सा तत्व आपका आवश्यक है? तो आयोडीन प्यारे साथियों, बी ऑप्शन इसका सही आंसर है, आयोडीन। आयोडीन की कमी से घेंगा रोग होता है। ठीक है जी, आयोडीन सबसे ज्यादा चिली देश में उत्पादित होता है, जो कि दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप का एक देश है। आयोडीन आपका प्यारे साथियों एक समुद्री तत्व होता है, समुद्री उत्पाद। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। रॉय सिंह, साक्षी सूर्यवंशी, चीकू, आरती राजपूत, ऋषा, पारो यादव। घरों के बाहर फर्श को सजाने की कला निम्न में से किस शैली का उपयोग किया जाता है?
क्वेश्चन नंबर 17 है, घरों के बाहर फर्श को सजाने के लिए कला के निम्न में से किस शैली का उपयोग किया जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने है, कोल्लम प्यारे साथियों कहा जाता है बिहार में आपका जो है जानी जाती है, बिहार में आपका कोल्लम जानी जाती है, चित्रकला है, चित्रकला है। मधुबनी पेंटिंग है, दीवारों पर की जाती है, इसका जीआई टैग भी आपका बिहार के पास है। मेहंदी आपको पता है हाथों में लगाई जाती है। और आपका पाली राजस्थान की मेहंदी को, सोजत मेहंदी को जीआई टैग प्राप्त है। सोजत मेहंदी कहाँ की है? तो राजस्थान पाली की है, इसको जीआई टैग मिला हुआ है। इसके बाद आपका वारली मुंबई महाराष्ट्र, ये भी आपका एक चित्रकला है, पर लेकिन इसका सही आंसर ये जो है ये आपका कोल्लम है, डी ऑप्शन है। आरती राजपूत बच्चे का आंसर ठीक है। भारत में खिलाफत आंदोलन के बारे में क्या सही है? पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ेंगे, है ना। क्वेश्चन नंबर 18 है कि भारत में खिलाफत आंदोलन के बारे में क्या सही है। यह भारत में मुगल शाही परिवार को करने के लिए एक आंदोलन था। यह तुर्की के सुल्तान के समर्थन में आंदोलन था। यह जलियांवाला बाग के नरसंहार के 100 भारतीयों के खिलाफ एक आंदोलन था। यह पाकिस्तान की मांग का एक आंदोलन था। तो यह तुर्की के सुल्तान के समर्थन में एक आंदोलन था। क्वेश्चन नंबर 19, भारत का कौन सा शहर डेट्राइट ऑफ एशिया और ऑटोमोबाइल कैपिटल के नाम से लोकप्रिय है? विच सिटी, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्या कह रहा है आपसे कि which city of India is popular known as Detroit of Asia and automobile capital of Asia? बताइए भैया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर दीजिएगा, क्या कह रहा है आपसे। ऑटोमोबाइल कैपिटल ऑफ इंडिया भी उसको कहते हैं, तो ये है चेन्नई, तमिलनाडु।
कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मानचेस्टर भी कहते हैं और कोयम्बटूर आपका राष्ट्रीय गन्ना प्रजनन केंद्र, राष्ट्रीय गन्ना प्रजनन केंद्र भी है। ठीक है, तो इसका बी ऑप्शन राइट है। आरती राजपूत, प्रियांशु गुप्ता, जय महाकाल, सिंह साहब, साक्षी सूर्यवंशी, शुभम गुप्ता, इन बच्चों का आंसर ठीक है। निम्नलिखित में से कौन से विटामिन में यीस्ट प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? निम्नलिखित में से आपका भाई साहब नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी है कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन में ईस्ट प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन में आपका ईस्ट सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है? तो विटामिन ए प्यारे बच्चों, मतलब ऑप्शन ए विटामिन बी। बंटी बबली सही आंसर। भारत की संसद में पहला लोकपाल विधेयक कब पेश किया गया था? यानी कि आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 21 है कि भारत की संसद में पहला लोकपाल विधेयक कब पेश किया गया? When was the first Lokpal bill introduced in the parliament of India? Lokpal, वैसे आपका लोकपाल पास हुआ 2014 में, है ना, 2014 में, पर लेकिन पेश पहली बार कब किया गया था? इंडियन पार्लियामेंट में। कोई बात नहीं, सब अपने हैं, कहते हैं ना टेढ़ा है पर मेरा है, अब कैसे भी हो सब अपने हैं। तो भैया 1968 में आपका लोकपाल पारित किया गया था, बी ऑप्शन है सही आंसर। आरती राजपूत, शुभम राजवंशी, प्रियांशु गुप्ता, रोहित सिंह, ये आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 22 कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व यानी कि आपका 600 बीसी के आसपास की बात कर रहा है कि प्रारंभ में, है ना, भगवान महावीर का जन्म निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुआ था? भगवान महावीर का जन्म निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुआ था?
क्या हुआ, क्या लड़ रहे हो आपस में? बिल्कुल 540 बीसी के आसपास आपका जो है वैशाली कुंडग्राम में, कुंडग्राम में आपका महावीर का जन्म प्राप्त हुआ। पावापुरी में इनकी मृत्यु हुई। ठीक है, सारनाथ में आपका जो है भगवान बुद्ध ने पहला उपदेश धर्म चक्र परिवर्तन पर दिया। तो इसका आंसर सी है, जिसमें बंटी बबली, शुभम राजवंशी, चीकू, पारो यादव, प्रियांशु गुप्ता, रोहित सिंह, इन बच्चों का आंसर ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी तेल कंपनी है? क्वेश्चन नंबर 23। ऋषा, हम इन सबसे दो तीन दिन से परेशान हैं, गजब लोग आ रहे हैं यहाँ। अच्छा, तुम्हारी अलग ही मुद्दे की गहन चर्चा चल रही है। निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी तेल कंपनी है? Which of the following is the largest oil company in India? IOCL। अब भी आंसर दे दोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी तेल कंपनी? हिंदुस्तान पेट्रोलियम सार्वजनिक, भारत पेट्रोलियम सार्वजनिक, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड या तेल एवं प्राकृतिक गैस यानी कि ओएनजीसी। इसके बाद आपका आईओसीएल, इसके बाद BP Bharat petroleum, HPP Hindustan petroleum public. अब कौन सी इसमें से सही है? तो सी ऑप्शन इसका आंसर सही है, Indian Oil Corporation Limited, Indian Oil Corporation Limited IOCL, जिसकी स्थापना 1959 में हुई। तो सी ऑप्शन इसका राइट है। चेक किया तो आपका 31 यानी कि शुभम राजवंशी, ऋषा विपिन राजभर, बंटी बबली, प्रियांशु गुप्ता, इन बच्चों का आंसर ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एशिया का पहला स्टॉक एक्सचेंज है? ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर 24 आपकी स्क्रीन पर है। क्या कह रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा एशिया का पहला stock exchange, which of the following Asia the first stock exchange is?
एशिया का पहला स्टॉक एक्सचेंज आपका कौन सा है? National stock exchange, N S E, Tokyo stock exchange, Shanghai stock exchange या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज? तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज आपका है, 1875 में इसकी स्थापना की गई, ये सही आंसर है। डी ऑप्शन इसका राइट है। डी ऑप्शन पे हम गए तो आपका जिसमें बंटी बबली, आरती राजपूत, आकांक्षा, शुभम राजवंशी, साक्षी सूर्यवंशी, रवि वर्मा। इसके बाद है भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? भारत में इंटरनेट की शुरुआत आपका कब हुई थी? क्वेश्चन नंबर 25 है, भारत में इंटरनेट की शुरुआत आपका कब हुई थी? प्रथम इंटरनेट सेवा आपका यूएसए ने शुरू की थी रक्षा विभाग में 1969 में। यूएसए ने शुरू की थी आपका रक्षा विभाग में। पर यह सवाल है कि भारत में इंटरनेट की सेवा की शुरुआत आपका कब हुई? When was the internet started in India? Bharat ने 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे से आपका जो है स्टार्ट किया था इंटरनेट सेवा को। हालांकि अमेरिका ने 1989 में आम जनता के लिए भी इंटरनेट की शुरुआत कर दी थी, आम जनता के लिए इंटरनेट की शुरुआत कर दी थी। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है, जहां मैं जीरो आंसर होया हो भैया। नेक्स्ट, दिलवाड़ा मंदिर आपका कहां पर स्थित है? ये एक सिंपल क्वेश्चन है सर, इसको मैं एग्री करके बता सकता हूं। ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है। क्वेश्चन नंबर 26, दिलवाड़ा मंदिर कहां पर स्थित है? Where is the Dilwara temple is situated? Khajuraho मंदिर आपका मध्य प्रदेश में, भुवनेश्वर आपका मंदिरों के शहर के नाम से जाना जाता है, मंदिरों के शहर के नाम से जाना जाता है, उड़ीसा में है, उड़ीसा में है। माउंट आबू आपका दिलवाड़ा जैन मंदिर है, राजस्थान में है, अरावली पर्वत श्रृंखला पर है। कहां पर है भैया आपका? अरावली पर्वत श्रृंखला पर है, अरावली पर्वत श्रृंखला पर है। और ये आपका माउंट आबा, माउंट आबू दिलवाड़ा जैन मंदिर उत्तर भारत का सबसे बड़ा, जैनियों के लिए सबसे बड़ा धार्मिक केंद्र भी है। डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है, जिसमें आपका अजय कुमार, प्रथमेश यादव, पारो यादव, आरती राजपूत, विपिन राजभर, रोहित सिंह। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानसून पूर्व वर्षा जो केरल और कर्नाटक के तटीय क्षेत्रों में एक सामान्य घटना है, स्थानीय तौर पर किस नाम से इसको जाना जाता है? कि मानसून पूर्व वर्षा, मानसून से पहले जो वर्षा होती है, जो केरल और कर्नाटक के तटीय क्षेत्रों में एक सामान्य घटना है, उसको स्थानीय तौर पर किस नाम से जाना जाता है?
ये नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है, आंसर दीजिएगा कि मानसून पूर्व वर्षा जो केरल और कर्नाटक के तटीय क्षेत्रों में एक सामान्य घटना है, वो स्थानीय तौर पर किस और नाम से जानी जाती है? तो आपका मंजरी वर्षा, शीत वर्षा या आम्र वर्षा या काल बैसाखी। तो आम्र वर्षा के नाम से आपका ये जानी जाती है, जिसे आम वर्षा भी कहते हैं। ठीक है, तो इसका सही आंसर आपका जो है सी ऑप्शन है। सी ऑप्शन पे हम लोग गए तो हमने देखा जीरो परसेंट विद्यार्थियों का आंसर सही रहा है। ठीक है, दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाले पहले भारतीय पुलिस सेवा की पहली महिला अधिकारी का नाम बताइएगा। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली भारतीय पुलिस सेवा की पहली महिला अधिकारी का नाम क्या है? ये क्वेश्चन मेरा आपके लिए होमवर्क के लिए है। इस क्वेश्चन का आंसर आप क्लास के बाद में कमेंट करके देंगे अपना ऑफलाइन तरीके से। तो चलिए साथियों, आज के सेशन को यहीं पे विराम देते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद अपने इस प्यार के लिए। कल हम लोग मिलेंगे एसएससी जीडी की एक विशेष चर्चा पर। एसएससी जीडी की पंचायत बैठाई गई है कुछ सेलेक्टेड विद्यार्थियों के साथ, तो उसमें हम लोग चर्चा करेंगे, है ना। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का एक बार फिर से। जय हिंद, जय भारत।